हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से मैं ATAL PATIDAR आपके अपने YouTube channel online chemistry with ATAL PATIDAR में आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं। आज के वीडियो में Unit 4 Chemical Kinetics का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम करने वाले हैं, integrated rate equation for zero order reaction. ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। Integrated rate equation for zero order reaction, है ना। चलिए, तो सबसे पहले हम एक कोई जनरल रिएक्शन देखते हैं। कंसीडर अ जनरल रिएक्शन, है ना, एक कोई जनरल रिएक्शन हम देखते हैं। आर गिव्स प्रोडक्ट, ठीक है, कोई रिएक्टेंट है वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। एक जनरल रिएक्शन हमने सपोज की है ना, रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। अब Zero Order Reaction के लिए, for zero order reaction the instantaneous rate is. अब इंस्टेंटेनियस रेट क्या होती है, मैंने आपको first लेक्चर में क्लियर करवाया था, है ना। वहां पर मैंने आपको बताया था कि प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में चेंज होगा तो हम प्लस लगाएंगे, है ना। यहां पर देखिए मैं इंस्टेंटेनियस रेट पहले लिख दूंगा, फिर आप अच्छे से क्लियर कर पाएंगे, है ना। तो Zero Order Reaction के लिए जो इंस्टेंटेनियस रेट है वो हम कैसे लिख सकते हैं, R is equals to D R upon D T. अब यहाँ पर ये जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में स्मॉल चेंज हो रहा है ना, डी किसके लिए है, स्मॉल चेंज के लिए। तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन के लिए मैंने आपको बताया था कि माइनस हमें यूज करना पड़ेगा, क्योंकि रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। जैसे जैसे रिएक्शन प्रोग्रेस करेगी रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन लो होगी और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन हाई होगी, है ना, सही है। अगर हम प्रोडक्ट के लिए लिखे यही चीज तो हम कैसे लिख सकते हैं, R is equals to plus D और ब्रैकेट के अंदर P, P for product, R for reactant, ठीक है, और अपॉन में क्या लिखेंगे हम, dt। ये प्रोडक्ट के लिए है तो प्रोडक्ट के लिए हम पॉजिटिव का साइन लगा रहे हैं, रिएक्टेंट के लिए है इसलिए हम नेगेटिव का साइन लगा रहे हैं। कोई भी प्रॉब्लम आई थिंक आपको नहीं होनी चाहिए, है ना। इंस्टेंटेनियस रेट का मतलब मैं आपको समझा देता हूं थोड़ा सा कि पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम के ऊपर या तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में चेंज होना या रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में चेंज होना, यही कहलाता है हमारा इंस्टेंटेनियस रेट, ठीक है। तो इंस्टेंटेनियस रेट हमने लिख दिया है रिएक्टेंट के लिए R is equals to minus D R upon D T. R क्या है, Rate of reaction को डिनोट कर रहा है ये आर, ठीक है। माइनस डी, माइनस क्या शो कर रहा है, डिक्रीज हो रही है कंसंट्रेशन, इसलिए माइनस डी स्मॉल चेंज के लिए और आर रिएक्टेंट के लिए, ठीक है। चलिए अब Zero Order Reaction के लिए for zero order reaction the rate law is. Rate law कैसे होगा? देखिए R is equals to K R to the power zero, है ना। आर की पावर जीरो क्यों है? क्योंकि ये Zero Order Reaction है, है ना। order of reaction में हमने पढ़ा है, है ना। एन की वैल्यू अगर जीरो है तो Zero Order Reaction, वन है तो first order reaction and so on, ठीक है। तो यहाँ पर R is equals to K, R, R की जगह हम ए बी कुछ भी लिख सकते हैं, बट यहाँ पर रिएक्टेंट की बात हो रही है इसलिए हमने आर लिया है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर भी आर लिया है और यहाँ पर भी आर लिया है, और आर की पावर हमने जीरो लगा दी। क्यों? क्योंकि ये एक Zero Order Reaction है, सो यहाँ पर हमने पावर में जीरो लिखा है। ओके, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको। अब देखिए क्या करना है हमें, देखिए ये भी एक रेट है और ये भी एक रेट है, तो हम क्या करेंगे, दोनों को इक्वल लिख देंगे, ठीक। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूं minus D R upon D T is equals to K R to the power zero, ठीक है। दोनों को इक्वल लिख दिया हमने क्योंकि दोनों ही रेट है। अब minus D R upon D T is equals to K, अब आर नॉट की पावर जीरो है तो वन हो जाएगा, तो यहाँ पर सिर्फ के बचेगा, तो minus D R upon D T is equals to K, ठीक है। अब minus D R is equals to K, ये डी टी उधर चला जाएगा इनटू में, तो ये हो जाएगा minus D R is equals to K into D T. अब कुछ नहीं करना है, माइनस जो है इसको हम इक्वल के उधर ले जाएंगे, तो ये हो जाएगा D R is equals to minus K into D T, है ना। यहाँ पर माइनस आ गया, पहले यहाँ पर था। अब क्या करना है, on integrating, on integrate, integrating both sides, दोनों साइड हम क्या कर देंगे, इंटीग्रेटिंग कर देंगे या इंटीग्रेशन कर देंगे, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, है ना, थोड़ी सी स्पेस कम है और ये डेरिवेशन थोड़ा लंबा है इसलिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। अब इस इक्वेशन में हम इंटीग्रेशन करेंगे तो किस तरह से करेंगे, देखिए integration D R is equals to minus K बाहर रहेगा, क्यों रहेगा, क्योंकि ये एक कांस्टेंट है, है ना, रेट कांस्टेंट है, इसलिए हमने इसको इंटीग्रेशन से बाहर रखा है, तो माइनस के इंटीग्रेशन डी टी हो जाएगा। अब इंटीग्रेशन डी आर को जब हमने इंटीग्रेट किया तो इसकी वैल्यू हमें मिलेगी R is equals to minus K as it is, और यहाँ पर हो जाएगा इंटीग्रेशन डी टी का इंटू टी हो जाएगा, ठीक है। वैल्यू हमारे पास I T plus एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट लगेगा आई, है ना। मैं यहाँ पर लिख रहा हूं where I is equals to integration constant Integration constant, the value of I, the value of I can be calculated from initial conditions, initial conditions. अब इनिशियल कंडीशंस क्या होगी, t is equals to क्या हो जाएगा, जीरो, है ना, टाइम जीरो है, इनिशियल कंडीशन की बात कर रहा है, है ना। देखिए जो I क्या है, इंटीग्रेशन कांस्टेंट है, और I की वैल्यू हम कैसे निकाल पाएंगे, जब हम इनिशियल कंडीशन अप्लाई कर देंगे यहाँ पर। तो इनिशियल कंडीशन में t is equals to क्या हो जाएगा, zero, and r is equals to क्या हो जाएगा, are not, है ना, क्योंकि are not क्या है, इनिशियल कंसंट्रेशन है रिएक्टेंट की, और आर क्या है, टी टाइम के बाद में, है ना, कोई भी टाइम दिया हुआ है उसके बाद में कंसंट्रेशन है रिएक्टेंट की। अब क्या करना है, इन दोनों ही वैल्यूज को इक्वेशन वन में हमें पुट कर देना है, ठीक है। ये इक्वेशन वन है, तो इक्वेशन वन में पुट किया हमने, आर की जगह क्या हो जाएगा, are not, तो ये लिख दिया हमने R naught is equals to minus K into T as it is, sorry T की जगह हमें क्या लिखना है, जीरो लिखना है ना, है ना, जीरो हो जाएगा, plus I as it is. अब ये क्या हो जाएगा, R naught is equals to, ये तो जीरो हो गया पूरा, माइनस के इंटू जीरो जीरो, अब इक्वल के आगे क्या आएगा, आई, तो यहाँ से आई की जो वैल्यू है वो निकल कर आ गई are not. अब इस आई की वैल्यू को हम रखेंगे इक्वेशन वन में, putting the value of I in equation one. Equation one में इस आई की वैल्यू को हमें पुट करना है। तो देखिए इक्वेशन वन क्या है, आर एज इट इज लिखा, is equals to minus K into T, यहां तक as it is, plus I की जगह हम क्या लिखेंगे, are not, ये लिखा हमने are not, ठीक। अब क्या हो जाएगा, देखिए ये माइनस का के जब इधर आएगा, इक्वल के इधर आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, है ना, के टी हो जाएगा, is equals to R naught as it is. ये आर जब इक्वल के उधर जाएगा तो अभी पॉजिटिव है, उधर जाएगा नेगेटिव हो जाएगा आर। कोई परेशानी, कोई दिक्कत आई थिंक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो अब कुछ नहीं करना है हमें, कुछ भी नहीं करना है, बस देखिए यहाँ से K is equals to R naught minus R, ये टी अपॉन में चला गया, तो यहाँ से zero order reaction के लिए जो फॉर्मूला है वो हमारे पास आ गया, K is equals to R naught minus R upon T. इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम, और करके मैं लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, कुछ नहीं करना है, टी को और के को इनकी जो प्लेस है वो एक्सचेंज कर देंगे हम। और करके लिख रहा हूँ, T is equals to R naught minus R upon में क्या हो जाएगा, के, है ना, ये क्या है, टी है, ठीक है। तो कुछ नहीं करा हमने, के की जगह टी को ले आए, टी की जगह के को ले आए, ठीक है। तो I hope zero order reaction के लिए Integrated Rate Equation का जो, अ, डेरिवेशन है वो आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लियर कर पाए होंगे। अगर नहीं आया है समझ में, एक बार रिवाइज कीजिए, अच्छे से देखिए। अगर आपको समझ में नहीं आया है तो कहीं ना कहीं आपकी कंसंट्रेशन में कमी आई होगी डेफिनेटली, है ना, क्योंकि बहुत ही बारीकी से, बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने मेरा 100% एफर्ट दिया है इस क्वेश्चन को आपको समझाने में, है ना। तो थोड़ी सी कंसंट्रेशन की आप, आप में कमी रह गई होगी, इसीलिए आपको आई थिंक समझ में नहीं आया होगा। वीडियो रिवाइज कीजिए, फिर से देखिए, 100% क्लियर होगा, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन है ये है ना, इन दोनों में से कोई सी भी जो इक्वेशन है वो हमें आगे के वीडियो में अप्लाई करनी पड़ेगी जब हम zero order reaction के लिए हाफ लाइफ पीरियड का जो डेरिवेशन है वो डिराइव करेंगे, ठीक है। तो उस वीडियो के लिए ये वीडियो जरूरी है आपको समझना, ठीक है। तो आई, आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है, सीखे हैं इस वीडियो से कुछ, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा एंड सब्सक्राइब कीजिए। चलिए गाइज, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, जय हिंद।